नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों बात करेंगे HERANBA IPO की, कहाँ खुलेगा, कितने प्राइस पर लिस्ट होगा, ये आपको बताएंगे। और सबसे पहली चीज़ जो अभी के सिनारियो में डिस्कस करने वाली है वो है ग्लोबल मार्केट्स। मैं आपको डाउ फ्यूचर्स का चार्ट दिखाना चाहता हूँ। कोहराम मचा हुआ है यहाँ पर, आप देखोगे इकतीस चार सौ के आसपास से फिसल कर तीस छः सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है। एक बड़ी गिरावट आठ सौ पॉइंट के आसपास की हो चुकी है। अभी भी गिरावट इसमें बड़ी हो सकती है क्योंकि जो गिरावट आ रही है वो बड़े वॉल्यूम के साथ आ रही है। तो अमेरिका में कोहराम मचा हुआ है बाजार में और ये अचानक से गिरावट आई है। अचानक से हमने जब कल की बाजार वाली वीडियो रिकॉर्ड की थी तो अमेरिका की बाजार क्लोज टू इस सपोर्ट के आसपास ट्रेड कर रही थी, उसके बाद ये भयंकर गिरावट आई है। तो मैंने सोचा आपको ये अपडेट भी दे देता हूँ HERANBA IPO LISTING स्ट्रैटेजी के साथ साथ। तो आपको बहुत ही अलर्ट मोड में ही ट्रेड करना है। अपनी बाजार कहाँ खुल सकती है अभी के हिसाब से, जब मैं ये वीडियो साढ़े बारह बजे रात को रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो बहुत ध्यान से समझिएगा। अपनी बाजार चौदह नौ सौ पचास के आसपास की जो ओपनिंग है ये शो कर रही है, यानी कि कल एक बड़ा गैप डाउन फिर से होगा, ऑप्शन राइटर्स की फिर से वॉट लगने वाली है कल। तो let's hope for the best कि थोड़ी सी रिकवरी आए ग्लोबल मार्केट्स में, जिससे कि हमारी बाज़ार कम से कम पंद्रह हज़ार के ऊपर खुलने के आसार दिखा दे और खुले भी। क्योंकि मैंने आपको बताया है जैसे कि अगर बाज़ार चौदह नौ सौ साठ के लेवल को तोड़ेगी तो बहुत कमज़ोर हो जाएगी टेक्निकल बेसिस पे भी। केवल एक ही चीज़ जो अभी हमारे फेवर में है वो है टेक्निकली बाज़ार अभी हमारी मजबूत है। बाकी ये जो गिरावट है अचानक वाली, इसको देखकर थोड़ा सा डर लग रहा है। इस डेटा को अवेलेबल कराने के लिए इन्वेस्टिंग डॉट कॉम को पूरा सा आभार। अब चलते हैं हेरानबा की बात करेंगे। छः सौ सत्ताईस रुपये इस पर आपको अप्लाई करना था। अगर आप लेटेस्ट GREY MARKET PREMIUM की बात करोगे क्लोज टू चालीस परसेंट के आसपास का है, तो इसमें अगर आप दो सौ दस रुपये ऐड करते हो, ठीक है, दो सौ दस रुपये ऐड करते हो तो ये हो जाता है आठ सौ सैंतीस रुपये। जो HERANBA IPO है वो क्लोज टू एट फिफ्टी के आसपास खुल सकता है। जी हाँ, एट फिफ्टी के आसपास की लिस्टिंग होगी। करना क्या है, अगर आपको लिस्टिंग गेन मिल रहा है कोशिश कीजिएगा सेवेंटी फाइव परसेंट, अगर इतना आपको गेन मिल जाता है क्लोज टू पैंतीस से चालीस परसेंट के आसपास का, पचहत्तर परसेंट बुक कर लीजिए। अगर जहां खुलता है वहां से पंद्रह परसेंट और ऊपर चला जाता है तो वहां पर आप बीस परसेंट और बुक कर लीजिएगा, पाँच परसेंट छोड़ दीजिएगा। ठीक, अब जिनको आ, लिस्टिंग नहीं मिली हुई है उनको क्या स्ट्रैटेजी अपनानी है, देखिए आपको जैसे ही खुलता है, अगर ये गट फीलिंग आपकी होनी चाहिए, अगर आपको लग रहा है कि ऊपर ही चला जा रहा है, पाँच परसेंट पैसा लगा दीजिए। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आप जितना पैसा लगा रहे हो रिस्क सिर्फ उतने पे ही होता है। तो ये मत सोचा कीजिए मैं थोड़ा ही कमा पाया, भाई आप लगाए भी तो थोड़ा थे। जब आप पाँच परसेंट लगाओगे आपको ये गट फीलिंग आ रही है कि ऊपर जाएगा। खैर ये अलग सिनारी हो गया, अब मैं नॉर्मल स्ट्रैटेजी की बात करता हूँ। बहुत ध्यान से समझिएगा, जब भी हैरानबा थोड़ा सा होता है ना कि वोलाटाइल रहेगा तो ध्यान आपको रखना है कि जब तक ये शुरू के एक घंटे में आठ परसेंट ना गिरे आपको कोई भी बाइंग इनिशिएट नहीं करनी है। पहली जो किस्त आपकी जाएगी ट्वेंटी परसेंट की, दूसरी किस्त जाएगी थर्टी और तीसरी किस्त जाएगी फिफ्टी परसेंट की। पहली आठ परसेंट की गिरावट, दूसरी छः परसेंट की गिरावट और तीसरी पाँच परसेंट की गिरावट। इसमें ही आपको ये पैसे डालने हैं, आठ, आठ परसेंट पे बीस परसेंट, फिर अगले छः परसेंट पे तीस परसेंट, फिर अगले पाँच परसेंट पे पचास परसेंट। स्टॉप लॉस आपका कहाँ रहेगा, इसमें रिस्क रिवार्ड रेशियो जो रहेगा वन इस टू थ्री का ही रहेगा। अगर आप पाँच परसेंट कमाना चाहते हो तो उसी हिसाब से रख लीजिएगा, डेढ़ परसेंट के आसपास का स्टॉप लॉस रखिएगा। तो अगर आप तीन परसेंट का स्टॉप लॉस रखते हो तो आपका जो टारगेट होगा नौ दस परसेंट के आसपास का होगा। इसी हिसाब से आपको ध्यान रखना है। एक घंटे के बाद क्या होगा, ये आठ जो है चार हो जाएगा, ये छः जो है ये पाँच हो जाएगा और ये पाँच जो है ये पाँच ही रहेगा। तो याद रखिएगा सिर्फ चार परसेंट की गिरावट के बाद आपको बाइंग इनिशिएट करनी है, फिर अगले पाँच, फिर अगले पाँच पे आपको बाइंग इनिशिएट करनी है एक घंटे के बाद। तो ये हो गई स्ट्रैटेजी। साढ़े आठ सौ के आसपास खुलेगा। जिनके पास शेयर्स अभी तक नहीं आए हैं सुबह आ जाएंगे, तकलीफ मत लीजिएगा, आपको शेयर्स मिलेंगे, आपका पैसा वापस आएगा। बीस परसेंट की मार्जिन मनी आपको शेयर बेच देने के एक दिन बाद मिलती है, तो उसके बारे में भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वापस बाज़ार का चार्ट अगर आप देखोगे तो कल बाज़ार जो है क्लोज टू यहाँ पर खुल सकती है, इस गैप को फिल करेगी जो बाज़ार ने गैप अप कर दिया था। तो देखते हैं अभी अमेरिका में शायद कुछ रिकवरी देखने को मिल जाए। एक मिनट हम ट्रैक ही कर लेते हैं। ओहो, ये रिकवरी क्या, ये तो और डाउनफॉल हो रहा है। आप देख रहे हैं छः सौ से भी बाज़ार फिसल कर तीस पाँच सौ पचहत्तर के आसपास आ चुकी है। ये गिरावट लगातार जारी है, बड़ी गिरावट हो रही है और वॉल्यूम के साथ हो रही है। I don't know कि वहाँ पर क्या सिचुएशन क्रिएट हो रही है। अब सुबह आपको थोड़ा सा अलर्ट मोड में ही ट्रेड करना है। अपनी जो निफ्टी है वो क्रूशियल सपोर्ट को तोड़ती हुई दिखाई दे रही है, जो मैंने आपको बताया था चौदह नौ सौ साठ, इसके नीचे अभी के आसार दिखाई दे रहे हैं। देखते हैं, क्योंकि होगा ना कि एक बार के लिए सपोर्ट तो आएगा ही। आप भी थोड़ा सा कैंडल वगैरह जाकर चेक कीजिएगा। सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि टेक्न जो IT stocks है ना, वहाँ पर तकलीफ हो रही है अमेरिका में, और इंडिया में IT stocks का वेटेज बहुत ज़्यादा है, मतलब वो निफ्टी को बड़ा धक्का दे सकते हैं कल। तो सावधान रहिएगा। मैंने आपको स्ट्रैटेजी समझा दी। अब बाज़ार है तो ऊपर नीचे करती रहती है, उसके लिए तैयारी आपको बनाकर रखनी चाहिए। इसीलिए मैं हमेशा फोकस करता हूँ कि आपकी पोजीशन जो है वो हेज होनी चाहिए, जिससे कि आपको तकलीफ़ कम से कम रहे। मिलेंगे फिर से। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। नमस्कार।